Okay so hello everyone 6.8 और 7.35 जो कि Loreal का प्रोडक्ट है और इसमें हमारा मिक्सिंग रेशो क्या होगा डेवलपर का और हमें कलर किस तरह मिक्सिंग करना है और हमें हेयर्स पर जो हम लोग कलर कर रहे हैं वो ग्लोबल कर रहे हैं या फिर हाईलाइट्स, तो पूरा प्रोसीजर आज का डिटेल में है। तो दोस्तों फुल प्रैक्टिकल आज हम इस वीडियो में देखेंगे, तो वीडियो पर लास्ट तक बने रहना। तो चलिए हमने स्टार्ट कर दिया है। तो सबसे पहले आप लोग देख सकते हो कि हेयर काफ़ी ज़्यादा अनप्रोफेशनली तरीके से कलर किया हुआ है, यानी कि बहुत ही पैची लुक हुआ है और इन्हें इस कलर को हाइड भी करना है और एक ग्लोबल सा लुक भी देना है। तो दोस्तों अगर आप लोग के पास ऐसे कोई क्लाइंट आते हैं जिनके हेयर पर ब्लॉन्डर से कोई पैची लुक दिया हुआ है या फिर कलर उनको अच्छा नहीं लग रहा, तो हमें कौन सा कलर डिपॉजिट करना है। तो चलिए सबसे पहले हम लोग ग्लव्स को अच्छी तरीके से पहन लेते हैं, क्योंकि आप लोग को पता है कि जब भी हम लोग कोई केमिकल ट्रीटमेंट करते हैं तो ग्लव्स हाथ में रहना बहुत ज़रूरी है। तो हम लोग देखिए 7.35 और 6.8, यानी कि जो 6.8 है वो Mocha Dark Blonde फैमिली से है और 7.35 है ये है Mahogany Golden Blonde फैमिली से। तो इसे हम मिक्सिंग करेंगे दोनों को और दोनों मिक्स करके किस तरह हम लोग कलर मिक्सिंग का एक रेशो बनाएंगे पूरा वीडियो देखिए। तो देखिए हमने पहले 6.8 निकाला, 6.8 निकाला हमने 35 ग्राम, क्योंकि हमें कलर ज़्यादा हाइड करना है तो हम लोग 6.8 ज़्यादा लेंगे और उसके बाद में हम लोग 7.35 लेंगे 25 ग्राम, तो टोटली हमारा हो जाएगा 60 ग्राम। तो देखिए हम लोग कलर वेट करने वाले मशीन पर देख सकते हैं डिस्प्ले में, आप लोग देखिए कि 60 ग्राम टोटल हो चुका है। अब इसका मिक्सिंग रेशो आप लोग को बताता हूँ। इसका मिक्सिंग रेशो है one is to one in the half, यानी कि आप लोग जितना ग्राम कलर लेंगे उसका डेढ़ गुना आप लोग को लेना है डेवलपर। तो यहाँ पर मैं डेवलपर यूज़ कर रहा हूँ ट्वेंटी वॉल्यूम का और हमें सिर्फ डिपॉजिट करना है, इसलिए हम लोग ट्वेंटी वॉल्यूम का डेवलपर लेंगे और जितना हमें चाहिए टिंच, वो टिंच हमारे लेंथ पर आसानी से आ जाएगा। तो चलिए इसे पहले अच्छी तरीके से मिक्स कर लेते हैं। दोस्तों लाइक नहीं किए तो जल्दी से वीडियो को लाइक कर लीजिए जब तक हम लोग कलर मिक्स कर रहे हैं, और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना। तो प्लीज़ दोस्तों लाइक कर लीजिए, thank you so much. तो चलिए अब मैं आपको कलर दिखाता हूँ। तो ये देखिए 6.8 इस तरफ का शेड है और आप लोग को दिखाता हूँ 7.35 जो कि Mahogany Golden Blonde, वो इस टाइप का शेड है। तो ये दोनों शेड को हम मिक्स करेंगे और हमें रिजल्ट आने वाला है काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग। तो दोस्तों काफ़ी मेहनत लगती है वीडियो बनाने, तो प्लीज़ दोस्तों लाइक ज़रूर करना। तो देखिए मैं आप लोग को दिखा रहा हूँ कि बेसिक फोर सेक्शंस हमने निकाल लिया है और किस तरह हम लोग कलर स्टार्ट करेंगे। तो सबसे पहले आप लोग को फ्रंट से स्टार्ट करना है, क्योंकि हमें ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सके हम इस कलर को हाइड करना है। तो हम लोग फ्रंट से स्टार्ट करेंगे और आप लोग देख सकते हो कि पतले सेक्शंस लेते हुए रूट को छोड़ते हुए हम लोग लेंथ पे लगा रहे हैं। आप लोग को रूट कम से कम आधा इंच सिर्फ छोड़ना है, ये नहीं कि ज़्यादा छोड़ दो फिर वहाँ से जो प्री लाइटनिंग वाला ब्लॉन्डर वाला हेयर है वो दिखे, ऐसा नहीं करना है आप लोग को। बस आधा इंच जो रूट से ग्रोथ हुआ है वहाँ से छोड़ के बाकी आप लोग को हेयर्स पर अच्छी तरीके से लगाना है। Then finger से उसे मल्सीफाई करना है। जितना ही प्रॉपर मल्सीफाई करेंगे कलर उतना ही अच्छे से डिपॉजिट होगा। अगर आप लोग ने कलर अच्छी तरीके से मल्सीफाई नहीं किया फिंगर से तो कहीं कहीं पर रह जाएंगे हेयर जो कि पैची टाइप का लुक दिखने लगेगा। तो प्रॉपर तरीके से आप लोग को लेंथ पर लगाना है। रूट को छोड़ते हुए ध्यान में रखना, आप लोग को रूट पे नहीं लगाना है, क्योंकि रूट पे लगाओगे तो ज़्यादा कलर शो होगा। तो आप लोग को ध्यान देना है कि रूट पे यानी कि स्कैल्प पे कलर नहीं लगना चाहिए। तो देखिए हम लोग स्टेप बाय स्टेप कलर लगाते जा रहे हैं, अच्छी तरीके से मल्सीफाई करते जा रहे हैं। दोस्तों अगर आप लोग को कलर से रिलेटेड कोई वीडियो चाहिए तो मुझे कमेंट्स करके बताइए, मैं आप लोग के लिए कलर से रिलेटेड वीडियो लाने वाला हूँ। और दोस्तों वीडियो पर लास्ट तक बने रहना क्योंकि काफ़ी अमेजिंग सा रिजल्ट आने वाला है। और मैं आगे आप लोग को और भी टिप्स देने वाला हूँ कि इसे किस तरह से वॉश करना है, इसे केयर किस तरह करना है। तो दोस्तों पहले हम लोग फटाफट कलर लगा लेते हैं। और हाँ दोस्तों, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए क्योंकि बहुत लोगों को इस कलर से रिलेटेड प्रॉब्लम होता है। तो आप लोग प्लीज़ जो भी पैची लुक वाले हेयर्स आते हैं उनके लिए ये आप लोग शेयर करिए ताकि वो आसानी से इस कलर को कर पाएँ। तो देखिए हम लोग कलर डिपॉजिट करते हुए फ्रंट में भी आ गए हैं। जो हमारा पैची लुक वाले हेयर जो कि प्री लाइटनिंग किए हुए हेयर्स हैं, जो कॉपर दिख रहे हैं, जिन्हें हाइड करना है, उन हेयर्स पर आप लोग देखोगे कि अच्छा खासा कलर आ जाएगा। बट जो हमारा नॉर्मल हेयर है उस पर भी काफ़ी अच्छा सा टिंच दिखेगा, यानी कि आप लोग को शाइन वगैरह काफ़ी बेहतरीन देने वाला है। तो इस हेयर का कलर आप लोग यूज़ करिए। ओके तो दोस्तों मैंने काफ़ी सारे कलर से रिलेटेड वीडियो बनाए हैं। अगर आप लोग को और भी कोई कलर से रिलेटेड वीडियो देखना है तो मेरे प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ पर आप लोग को काफ़ी ज़्यादा कलर से रिलेटेड वीडियो मिलेंगे जहाँ पर आप लोग और भी ज़्यादा कलर का नॉलेज ले सकते हो। तो देखिए हम लोग धीरे धीरे फ्रंट के लुक में आ चुके हैं। और जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कि स्टार्टिंग आप लोग को फ्रंट से ही करना है डिपॉजिट करने का। अगर आप लोग को डिपॉजिट ही करना है तो, या फिर अगर हाईलाइट्स वगैरह करना है तो बैक साइड से स्टार्ट कर सकते हो, बट आप लोग को ग्लोबल करने के लिए बैक साइड से करने की कोई ज़रूरत नहीं, आप लोग फ्रंट से स्टार्ट कर सकते हो। तो देखिए हम लोग step by step colour back side तक भी लगाते आ रहे हैं। आप लोग को ध्यान देना है कि जब भी आप लोग कलर लगाओ तो बहुत ही प्रॉपर और प्रोफेशनली तरीके से लगना चाहिए। और जब भी आप लोग को होम केयर के लिए मैं बता दूं कि आप लोग को यूज़ करना है तो कलर प्रोटेक्शन शैम्पू और कंडीशनर यूज़ करना है। बहुत लोगों का डाउट, बहुत लोगों का क्वेश्चन रहता है कि हमने कलर करा लिया है, अब हमें कौन सा कलर के लिए शैम्पू और कंडीशनर यूज़ करना चाहिए, हमारा कलर डल ना हो। तो उसके लिए मैं आप लोग को बता दूं कि कलर प्रोटेक्शन शैम्पू और कंडीशनर Loreal में आता है, वो आप लोग यूज़ करिए, काफ़ी बेहतरीन सा रिजल्ट आता है। आप लोग को ऑनलाइन लेने की ज़रूरत नहीं, आप लोग डायरेक्टली जहाँ से शॉप से मिलता है वहाँ से वो प्रोडक्ट लीजिए। अगर ऑनलाइन लोगे तो ऑनलाइन कभी-कभी डुप्लीकेट या फिर चीप आ जाता है। तो चलिए हमारा एप्लीकेशन पूरा तरीके से कंप्लीट होने वाला है। आप लोग ध्यान दीजिए कि जब भी हम लोग कलर लगाते हैं तो कलर लगाने के पहले ग्लव्स पहनना बहुत ज़रूरी है। तो ग्लव्स हमेशा कैरी करिए क्योंकि ग्लव्स से ही आप लोग के नेल्स में या फिर आप लोग के हैंड में लगेगा नहीं, जिसकी वजह से अगर आप लोग के नेल्स में कोई कलर रह गया तो अगर कुछ खा रहे हो तो आप लोग के मुंह में जा सकता है और जिससे कि आप लोग को तकलीफ़ हो सकती है। तो ध्यान रखिए, हम लोग ग्लव्स हमेशा इसीलिए यूज़ करते हैं। तो चलिए हमारा एप्लीकेशन हो चुका है कंप्लीट। कंप्लीट होने के बाद में हमें इसे ज़्यादा देर वेट नहीं करना है, बस आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा थर्टी मिनट्स वेट करेंगे। थर्टी मिनट्स के बाद में आप लोग को इसे वॉश करना है। तो थर्टी मिनट्स वेट करेंगे और उसके बाद में करेंगे वॉश। दोस्तों आप लोग चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना और मेरा Instagram आईडी है हेयर स्टाइलिश रोहित, जहां पर आप लोग को काफ़ी ज़्यादा शॉर्ट हेयर कट से रिलेटेड, हेयर ट्रीटमेंट से रिलेटेड शॉर्ट वीडियो देखने मिलेंगे। वहां पर भी आप लोग को काफ़ी ज़्यादा नॉलेजेबल वीडियो देखने मिलेंगे। तो देखिए हमारा कंप्लीट हो चुका है पूरा कलरिंग। अब आप लोग को 30 मिनट्स के लिए वेट करना है। देन 30 मिनट्स के बाद में आप लोग को इसे करना है वॉश। तो वॉश किस तरह करेंगे, किस तरह हम लोग को इसे निकालना है, उसमें भी एक ट्रिक है। तो देखिए मैं आप लोग को बताता हूँ आगे कि किस तरह करना है। जब भी आप लोग शैम्पू चेयर पर अपने क्लाइंट को ले जाएं तो हमेशा सबसे पहले थोड़ा सा पानी डाल लीजिए और फिर पानी डालने के बाद में जो भी कलर है उसे अच्छी तरीके से पहले मल्सीफाई करिए। पूरा हेयर्स में कहीं छूट गए हैं या फिर कहीं रह गए हैं तो उससे वो मिक्स हो जाएंगे। तो पूरा प्रॉपर तरीके से उसे मल्सीफाई कर लेना है। और मल्सीफाई जब अच्छी तरीके से हो जाए, जैसे कि जिस तरह से मैं इसे कर रहा हूँ उसी तरीके से पूरा मल्सीफाई करना है। और फिर उसके बाद में आप लोग को पूरा कलर अच्छी तरीके से निकाल के और शैम्पू लगाना है। तो देखिए शैम्पू लगाया मैंने, कलर प्रोटेक्शन का शैम्पू आप लोग यूज़ करिए। कलर अच्छी तरीके से पूरा निकलना चाहिए, स्कैल्प में बिल्कुल भी कोई कलर रहना नहीं चाहिए। तो देखिए हम लोग इसे कलर निकाल लिए। कलर निकालने के बाद में आप लोग कंडीशनर भी यूज़ कर सकते हो और कंडीशनर यूज़ करने के बाद में आप लोग करेंगे इसे ड्राई। तो ड्राई करने के पहले टॉवल ड्राई करेंगे और टॉवल ड्राई करने के बाद थोड़ा सा हल्का सा सीरम यूज़ करेंगे और देन सीरम के बाद में आप लोग को इसे अच्छी तरीके से ड्राई कर लेना है। ड्राई अच्छी तरीके से हो जाए तब आप लोग को पैंडल ब्रश से ड्राई करना है, पैंडल ब्रश से उसे स्ट्रेट करना है और देन स्ट्रेट करने के बाद में आपको जो स्टाइलिंग देना है वो स्टाइलिंग दे सकते हो। तो हमने इसे स्ट्रेट में ही लुक रखा है क्योंकि इनके हेयर उनको स्ट्रेट ही चाहिए थे, कोई कर्ल्स वाला लुक नहीं चाहिए था, इसे हम लोग ने इसमें पैंडल ब्रश करके स्ट्रेट लुक ही रखा है। और स्ट्रेट लुक रख रहे हैं तो ध्यान दीजिए कि प्रॉपर पूरा स्ट्रेट होना चाहिए। आप चाहे तो आइनिंग का भी यूज़ कर सकते हो। तो ये हमारा फाइनल रिजल्ट कंप्लीट हुआ है। हमारा कलर आप लोग देख सकते हो कि जो भी हमारा टिंच था वो आ चुका है और जो भी कॉपर टाइप में हाइलाइट्स वगैरह जो दिख रहे, जो पैची लुक दिख रहे थे, वो पूरी तरीके से गायब हो चुका है। हमारे क्लाइंट को वो कलर हाइड करना था जो कि ज़्यादा पैची लुक लग रहा था, तो हमारे क्लाइंट काफ़ी हैप्पी हो चुकी है, उन्हें काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है कलर। और आप लोग को ये कलर कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताना, और कलर से रिलेटेड वीडियो चाहिए तो उसके लिए भी कमेंट्स करना और मेरा Instagram आईडी पे ज़रूर फॉलो करना। Instagram आईडी का लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ पर जाइए और वहाँ पर क्लिक करके मुझे फॉलो करिए। तो I hope कि आप लोग को ये कलर का वीडियो काफ़ी अच्छी तरीके से समझ में आया रहेगा। तो इसी तरह मैं आप लोग के लिए नए नए वीडियो आते रहेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, take care.